Hello everyone, welcome to the Learning Platter CS. और आज से हम अपना स्टार्ट करें complete course for computer science lecturer या असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। ठीक है, तो देखिए, चाहे आप UGC NET के लिए प्रिपेयर कर रहे हों या HSSC PGT स्क्रीनिंग के लिए या UPPSC कंप्यूटर Lecturer के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, D triple S B T G T P G T के लिए, के वी एस के लिए, और भी अगर कोई भी एग्ज़ाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड, तो ये कोर्स आपके लिए बहुत बेनिफिशियल रहेगा। ठीक है, तो देखिए, इसमें हम सबसे पहले स्टार्ट करें डिस्क्रीट मैथमेटिक्स। तो इसकी रिक्वेस्ट सबसे ज़्यादा आ रही थी मेरे पास कि डिस्क्रीट मैथमेटिक्स मैम पहले करा दीजिए, तो मैंने वही सब्जेक्ट सबसे पहले चूज़ कर लिया। So I welcome you all to the class 1 of my complete course on computer science. So let's get started. अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं की है तो कर लीजिए, ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो देखिए, हम डिस्क्रीट मैथमेटिक्स में कौन-कौन से टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। Sets, relations and functions, mathematical logic, group theory, counting theory, probability, graph theory and trees. ठीक है, तो ये सभी टॉपिक्स जो हैं हम डिस्कस करेंगे अपने डिस्क्रीट मैथमेटिक्स सब्जेक्ट में। ठीक है, तो ये जो टॉपिक्स हैं आजकल सभी एग्जाम्स में आते हैं, कंप्यूटर से रिलेटेड जो भी एग्जाम्स हो रहे हैं सब में आ रहे हैं, इवन स्टेट के जो एग्जाम्स हो रहे हैं उस उनमें भी आ रहे हैं। ठीक है, पहले डिस्क्रीट मैथमेटिक्स नहीं इतना आता था, लेकिन अभी सभी एग्जाम्स में आ रहा है। ठीक है, तो UGC NET में तो आता ही है, साथ में HSSC स्क्रीनिंग में भी लास्ट टाइम क्वेश्चंस आए हुए थे यहाँ से। तो अगर आप UPPSC Lecturer के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तब भी आप ये सब टॉपिक्स देख सकते हैं, राजस्थान कंप्यूटर टीचर के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तब भी देख सकते हैं। तो आपके स्टेट के अकॉर्डिंग जितना भी वेटेज रहता है उसके अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं वीडियोस को। ठीक है, तो ये सब टॉपिक्स हम कवर करेंगे यहाँ पर अपने इस कोर्स में, जिसमें हम कवर कर रहे हैं HSSC स्क्रीनिंग का पूरा सिलेबस। तो आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं मैथमेटिकल लॉजिक। चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले देखते हैं कुछ क्वेश्चंस जो प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं ऑलरेडी मैथमेटिकल लॉजिक से रिलेटेड। तो देखिए, यहाँ पे आपको बताना है कि मैथमेटिकल लॉजिक के अकॉर्डिंग कौन सी इनमें से स्टेटमेंट्स हैं। There will be snow in January. What is the time now? Today is Sunday. You must study discrete mathematics. ठीक है, तो इसमें से कौन सी ऑप्शंस आपके अकॉर्डिंग जो हैं स्टेटमेंट्स, तो आपको कर, उस ऑप्शन को क्या करना है, चूज करके अभी नोट डाउन करके रखना है। हम पहले टॉपिक को समझते हैं, फिर इसका आंसर डिस्कस करेंगे। इसी तरह से हम कुछ Logical Operators यूज करते हैं अपनी स्टेटमेंट्स में, ठीक है, या वेरिएबल्स के साथ Logical Operators हम यूज कर रहे हैं। तो देखिए ये किसके लॉजिकली इक्विवेलेंट है, ये हमने चूज करना है। ठीक है, कि अगर हमने पी इम्प्लाइज क्यू लिखा है तो यहाँ से ये किसके इक्वल है, लॉजिकली किसके इक्विवेलेंट है, ये यहाँ पे हमने चूज करना है। ठीक है, तो इस तरह के क्वेश्चंस UGC NET में तो बहुत बार पूछे जाते हैं, बाकी भी एग्जाम्स में आ सकते हैं।
ठीक है, तो जो चीज़ें इंपॉर्टेंट है वो हम ज़रूर कवर करते हुए चलेंगे। ठीक है, तो वहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे UGC NET में जनरली क्या करते हैं, चार चार चीज़ों को इकट्ठा पूछ लेते हैं एक ही क्वेश्चन में, लेकिन बाकी एग्जाम्स में क्या करेंगे, इसके इक्विवेलेंट पूछ लेंगे आपसे और ये चारों ऑप्शंस दे देंगे। ठीक है, या एक किसी एक के पर्टिकुलरली पूछ लिया इक्विवेलेंट और बाकी ऑप्शंस दे दी। ठीक है, बाकी स्टेट एग्जाम्स में इस तरह से आ जाता है। ठीक है, तो लेकिन आपको कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए, क्वेश्चन चाहे जिस मर्जी तरह से आ जाए। तो चलिए देख लेते हैं कि Propositions होता क्या है। A proposition is a declarative sentence that is either true और फॉल्स। या तो वो ट्रू होगा या फॉल्स होगा, दोनों नहीं हो सकता। ठीक है, बट not both. ऐसा नहीं है कि कोई हमने सेंटेंस लिया वो दोनों है हो सके। ठीक है, ट्रू भी और फॉल्स भी, क्या ऐसा पॉसिबल है? नहीं। ठीक है, तो Proposition क्या है, एक डिक्लरेटिव सेंटेंस जो या तो ट्रू है या फॉल्स है। अगर उसको हम रीड कर रहे हैं तो हम उसे बोल सकते हैं कि ये ट्रू है या नहीं है। ठीक है, सो अगर हम बोले New Delhi is the capital of India, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं यस it is true. ठीक है, सो it is Proposition. या यहाँ पे न्यू दिल्ली की जगह लिखा है Chandigarh, Chandigarh is the capital of India, तो हम बोल सकते हैं it is false, ये ट्रू नहीं है, लेकिन हम इस सेंटेंस को बता सकते हैं कि ये क्या है, फॉल्स है। तब भी वो क्या रहेगा, Proposition रहेगा, चाहे वो ट्रू हो चाहे वो फॉल्स हो, वो क्या काउंट होगा, Proposition काउंट होगा। Next we have Toronto is the capital of Canada. ठीक है, तो इसे भी हम ट्रू या फॉल्स बता सकते हैं, ट्रू है या फॉल्स है, सो इसलिए ये भी क्या है, एक Proposition है। अगर हम बोले one plus zero is equals to one, तो ये भी क्या है, ट्रू है, तो it means ये भी आपकी एक Proposition है। Zero, zero plus zero is equals to two, तो यहाँ पे देखिए ये फॉल्स या ट्रू हम बता सकते हैं। ठीक है, कोई भी अगर इक्वेशन इस तरह से दी हुई है तो हम बता पा रहे हैं कि ये वो ट्रू है या फॉल्स है। तो अगर हम बता पा रहे हैं that means that is a proposition, otherwise it is not a proposition. ठीक है, तो एग्जाम्पल देख लेते हैं जो Propositions नहीं है। अगर हमने बोला सिट डाउन, तो यहाँ हम क्या कह रहे हैं, किसी को एक कमांड दे रहे हैं बैठ जाओ। ठीक है, तो ये क्या है, क्या इसमें हम ट्रू या फॉल्स बता सकते हैं? नहीं बता सकते। तो ये क्या है, एक स्टेटमेंट नहीं है, ना ही ये क्या Proposition है। What time is it, अगर क्वेश्चन होगा इन that case also वो Proposition नहीं होगा। ठीक है, वो स्टेटमेंट आपकी नहीं काउंट होगी। तो जो क्वेश्चन हमने देखा था अभी, तो देखिए what is the time now, तो यहाँ पे ये क्या स्टेटमेंट नहीं है। ठीक है, ये स्टेटमेंट नहीं है। तो देखिए यहाँ पे आपका what is time is it लिखा है, तो ये क्वेश्चन है, तो ये भी क्या है, एक स्टेटमेंट नहीं है, ना ही ये Proposition है। तो अगर हम लिखते हैं x plus one is equals to two, ये भी एक Proposition नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए हम कैलकुलेट कर पा रहे थे तो वो Proposition थी। अब यहाँ पे एक वेरिएबल है, अब ये डिपेंड करता है x की वैल्यू के ऊपर। ठीक है, अभी हम इसको देख के कुछ नहीं बता पा रहे हैं कि ये ट्रू है या फॉल्स है। ठीक है, इसकी वैल्यू डिपेंड करेगी x के ऊपर। अभी यहाँ पे x plus y is equals to z है, तो यहाँ पे भी हम देख के नहीं बता पा रहे हैं कि ये ट्रू है या फॉल्स है। जहाँ पे हम बता पाए कि वो ट्रू है या फॉल्स है, ठीक है, वहाँ पे ही उसे रीड करते ही बता पा रहे हैं कि चाहे वो ट्रू है चाहे वो फॉल्स है, बता पा रहे हैं। In that case it is a proposition, otherwise it is not a proposition. So every statement और proposition is either true और फॉल्स, या तो वो ट्रू होगी या फॉल्स होगी, उसे हम उसी मोमेंट बता पा रहे हैं जब उसे रीड कर रहे हैं स्टेटमेंट को। So let's play a proposition game. If 520 is less than 111, is this a statement? Yes, it is a statement. Is this a proposition? Yes, it is a proposition. What is the truth value of the proposition? It is a, it is false. ठीक है, ये क्या है, इसकी वैल्यू क्या है? फॉल्स है, but it is a statement and it is a proposition. Elephants are bigger than mice, क्या ये स्टेटमेंट है? Yes. Proposition, yes. What is the truth value of the proposition? True. ठीक है, तो पिछले वाले में हमने देखा था फॉल्स थी हमारी प्रपोजिशन की ट्रूथ वैल्यू, लेकिन यहाँ पे क्या है? ट्रू है, क्योंकि एलिफेंट्स क्या है? बिगर है माउस, माइस से। ठीक है, तो वो क्या रहेगा आपका? ट्रू रहेगा। तो आपकी वैल्यू चाहे फॉल्स हो चाहे ट्रू हो, आपको एक सेंटेंस रीड करके या जो भी आपको गिवन है उसे रीड करके ये पता लगाना आना चाहिए कि क्या वो प्रोपोजिशन या स्टेटमेंट है या नहीं है। Please do not fall asleep, is this a statement? No, it's a request. ये क्या है यहाँ पर? रिक्वेस्ट है। तो क्या ये प्रपोजिशन होगी? नहीं होगी। Only statements can be propositions. जो भी स्टेटमेंट्स होती हैं वो क्या हो सकती हैं? प्रपोजिशन हो सकती हैं, अदरवाइज नहीं। तो देखिए अब इस क्वेश्चन को डिस्कस कर लेते हैं। In mathematical logic which of the following are statements? There will be snow in January. तो हो सकता है स्नो पड़े, हो सकता है ना भी पड़े, ठीक है। तो ये क्या है आपकी एक स्टेटमेंट है। What is the time now? तो हमने देखा क्वेश्चन जो है वो स्टेटमेंट नहीं है, ठीक है। क्वेश्चन अगर है तो वो क्या है? स्टेटमेंट नहीं है। और today is Sunday, yes it may be, ठीक है, ट्रू भी हो सकता है और फॉल्स भी हो सकता है। It can also be true and false. You must study discrete mathematics, ठीक है। तो ये क्या कर रहा है, एक सजेशन दे रहा है कोई, ठीक है। तो ये क्या है, स्टेटमेंट नहीं है, ठीक है। तो ये क्या है, ट्रू या फॉल्स, इसका कुछ होना ना होना कुछ नहीं मैटर कर रहा है, ठीक है ना। तो एक कोई सजेशन दे रहा है सिर्फ। यहाँ पे आपके जो स्टेटमेंट्स हैं वो कौन कौन सी हैं? फर्स्ट एंड थर्ड। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका? 1 and 3, that is option number A. Propositional variables. To represent propositions, propositional variables are used. By convention, these variables are represented by small alphabets such as P, Q, R, S या A, B, C ले रहे हैं हम, ठीक है। तो जनरली इन्हें हम रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल अल्फाबेट से। इन्हें क्या बोलते हैं हम? प्रपोजिशनल वेरिएबल्स, जिनके थ्रू हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं Propositions को, ठीक है। अगर हम कहते हैं he is a good boy, ठीक है, he is a गुड बॉय, तो हम इसे किस से रिप्रेजेंट करें, पी से रिप्रेजेंट करें, ठीक है। तो ये अगर हम इसे नेगेट कर देते हैं, मतलब इसका उल्टा ले लेते हैं, तो क्या हो जाएगा, he is not a good boy, ठीक है, वो आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो हमें कोई भी स्टेटमेंट है, कोई भी प्रपोजिशन है अगर हमारे पास, तो हम उसे किस तरह से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, किसी एक वेरिएबल से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। कंपाउंड Propositions, तो देखिए कंपाउंड Propositions कैसे हम कंस्ट्रक्ट करते हैं। Uh, they can be constructed using logical operators. तो Propositions जिन्हें हम कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं एक या एक से ज़्यादा Propositions की हेल्प से, तो वो क्या हो जाएंगी, Compound Propositions. The propositions are combined together using logical connectives या Logical Operators. तो देखिए Logical Operators कौन-कौन से आए हैं हमारे पास। सबसे पहले है नेगेशन, ठीक है, negation, not, conjunction and disjunction और exclusive or, implication and biconditional, ठीक है। ये सब हमारे पास क्या है, Logical Operators, जिन्हें हम यूज करेंगे Propositions में, क्या करने के लिए, Propositions को कंबाइन करने के लिए। Truth tables can be used to show how these operators can combine propositions to compound propositions, ठीक है। ट्रूथ टेबल्स को हम यूज करते हैं ये शो करने के लिए, ठीक है। आगे फर्दर जितने भी कंपाउंड Propositions हैं उनकी, उन्हें चेक करना है हमने कि ट्रू हैं या नहीं है, तो वो उसके लिए भी हम क्या यूज़ करें, ट्रूथ टेबल्स यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो six Logical Operators are there, negation, conjunction, disjunction, exclusive or, implication and biconditional. तो देख लेते हैं इनके सिंबल्स भी। तो देखिए इनमें से यूनरी ऑपरेटर कौन सा है, नेगेशन, ठीक है। इसके लिए क्या ऑपरेटर यूज हो रहा है, ये ऑपरेटर आपका यूज हो रहा है, या हम ये भी यूज कर लेते हैं जो कई बार, ठीक है। और बाइनरी ऑपरेटर्स कौन कौन से आपके, कंजंक्शन, डिसजंक्शन, एक्सक्लूसिव और, इम्प्लीकेशन एंड बाई कंडीशनल। तो देखिए कंजंक्शन क्या है, पी एंड क्यू। कंजंक्शन क्या है, पी एंड क्यू, और उसे हम किस तरह से डिनोट कर रहे हैं, इस तरह से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। तो एंड वाला देखिए कौन सा है आपका, कंजंक्शन। ए के ज़्यादा क्लोज क्या है, सी है, सी और ए, कंजंक्शन एंड, और एंड के लिए आप ए ऐसे डलता है तो ए वाला ही सिंबल जो है, ए की तरह वाला ही क्या बनेगा, एंड का सिंबल बनेगा, ठीक है। एग्जाम में ये चीज़ों में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हो जाती है कि कंजंक्शन कौन सा था, डिसजंक्शन कौन सा था। कंजंक्शन को डिसजंक्शन समझते हैं, डिसजंक्शन को कंजंक्शन समझते हैं, ठीक है। तो ये हमने याद रखना है। तो कंजंक्शन कौन सा है, एंड वाला, और उसका सिंबल कौन सा है, ये वाला। अब डिसजंक्शन क्या है आपका, और, और उसका सिंबल क्या है, ये वाला। Exclusive or, exactly one of P और क्यू, ठीक है, exclusive or exactly one of P और क्यू। तो यहाँ पे हम उसे किस तरह से लिखते हैं, पी एक्सॉर क्यू, या इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। Implication, if P then Q, ठीक है। और भी बहुत से वेज हैं इम्प्लीकेशन को शो करने के, वो हम देखेंगे आगे भी। तो देखिए यहाँ पे इम्प्लीकेशन क्या है, if P then Q. Implication means P implies Q, if P then Q.
Next biconditional P if and only if Q, P if and only if Q. If and only if क्या क्या मतलब होता है, अगर सिर्फ और सिर्फ तभी अगर ये, ठीक है। So P if and only if Q, उसे हम किस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं, पी एंड इस तरह से आपका क्या है, ये क्या है, बाय कंडीशनल ऑपरेटर, ठीक है। ये कौन सा ऑपरेटर है, बाय कंडीशनल ऑपरेटर। तो ये हमारे सिक्स ऑपरेटर्स हैं जो टोटल यूज होते हैं। चलिए सबसे पहले देख लेते हैं नेगेशन। इसका ये हमारा यूनरी ऑपरेटर है और इसका सिंबल रहेगा ये। और देखिए अगर हमारा P क्या है, अगर एक P proposition को रिप्रेजेंट कर रहा है तो अगर वो ट्रू है तो नेगेशन ऑफ P क्या हो जाएगा, फॉल्स, और अगर ये फॉल्स है तो ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए अगर हमें आ, बोला जाए नेगेशन फाइंड आउट करिए किसी भी Proposition का, सो, अगर यहाँ पे एग्जांपल ले लेते हैं हम, Vandana smartphone has at least thirty two G B of memory. तो इसे हमने क्या करना है, इसका नेगेशन लेके रिप्रेजेंट करना है इंग्लिश में ही, ठीक है। सो इसका नेगेशन क्या हो सकता है, it's not the case that Vandana smartphone has at least thirty two G B of memory. या इसे हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं इस तरह से भी, Vandana smartphone does not have at least thirty two G B of memory. या हम कह सकते हैं और सिंपल अगर देखें तो Vandana smartphone has less than thirty two G B of memory, ठीक है। तो इस तरह से कोई भी Proposition आ जाए, आगे हम जब प्रेडिकेट लॉजिक और वो सब चीज़ें देखते हैं तो ये क्लैरिटी होनी चाहिए, ठीक है, कि किस तरह से हम उन्हें डिनोट कर रहे हैं, ठीक है। Next we have conjunction, it is a binary operator और इसका सिंबल रहेगा ये वाला। ये आपका सिमिलर ही रहेगा जैसे हम कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन में करते हैं। पी और क्यू हमारे पास क्या है, डिफरेंट Propositions हैं, ठीक है। तो ये लॉजिक हमारा क्या है, ये मैथमेटिकल लॉजिक है, तो ये लॉजिक आपका वही डिजिटल सर्किट्स में यूज़ हो रहा है, ठीक है। यही लॉजिक हमारा डिजिटल सर्किट्स में यूज़ हो रहा है। और आजकल तो मैथमेटिकल लॉजिक की बहुत ज़्यादा डिमांड हो गई है। देखिए आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में, मशीन लर्निंग में, सब जगह क्या यूज़ हो रहा है, यही लॉजिक यूज़ हो रहा है, जिससे हम ट्रू या फॉल्स में कैटेगराइज कर सकते हैं, अकॉर्डिंगली आगे फर्दर डिसीजंस लिए जाते हैं, ठीक है। तो जो भी मशीन लर्निंग है, जब हम एक सिस्टम को आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट बना रहे हैं तो वो किस बेसिस पे डिसीजंस लेगा आगे के आगे, इसी बेसिस पे लेगा कि कोई स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है, उसके अकॉर्डिंग आगे फर्दर डिसीजंस क्या करता रहेगा, टेक करता रहता है, ठीक है। जैसे हमारा अगर माइसिन एक एक्सपर्ट सिस्टम है तो वो क्या करता है, इसी तरह से क्वेश्चंस पूछ पूछ के यूजर से क्या करता है, आगे डिसीजंस लेता चला जाता है, ठीक है। चलिए तो देखते हैं अगर हमारे पास कंजंक्शन है तो वो क्या है, उसी तरह से जैसे हमारा कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन में रहता है, टी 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 हो जाएगा और बाकी सब में अगर एक भी फॉल्स आ गया तो क्या हो गया, उसकी वैल्यू फॉल्स हो गई। तो कंजंक्शन में भी अगर दोनों ट्रू हैं तभी क्या रहेगा, ट्रू रहेगा।
Disjunction, it is again binary operator and its symbol is this one V type. और यहाँ पे ये कब ट्रू रहेगा, जब भी कोई भी एक ट्रू हो जाएगा तो क्या रहेगा, ये ट्रू रहेगा और दोनों फॉल्स के केस में फॉल्स हो जाएगा। Next we have exclusive or. Exclusive or is again a binary operator और उसका सिंबल ये रहता है। और देखिए यहाँ पे आपके पास क्या रहता है, पी एक्सक्लूसिव क्यू है तो ये हमेशा वन ट्रू तब हमें रिटर्न करेगा जब भी हमारा ट्रू कितना है, वन। ठीक है, ट्रू कितने हैं, वन है। तो अगर दो वेरिएबल्स हैं तो देखिए ट्रू कितना कंसीडर किया हमने, वन कंसीडर किया है। तो अगर थ्री वेरिएबल्स हो जाते हैं उस केस में वो क्या लेता है बेसिकली कि odd number of odd number of ones calculate करता है, ठीक है ना, odd number of true calculate करता है। अगर ऑड नंबर है ट्रू का तो वो ट्रू रिटर्न करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे टू के केस में हमें दिख रहा है कि वन अगर ट्रू है तो ट्रू आ रहा है, लेकिन अगर थ्री वेरिएबल्स हो जाएंगे तो उस केस में हम क्या देखेंगे कि ऑड नंबर ऑफ ट्रू है अगर, तो हमें वो क्या रिटर्न करेगा, ट्रू रिटर्न करेगा उसको, और अगर हम जर्नल सेंस में समझते हैं, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ट्रू और ट्रू पे क्या देगा, फॉल्स देगा, लेकिन ट्रू फॉल्स पे ट्रू एंड फॉल्स ट्रू पे true and false and false पे फॉल्स, ठीक है। तो अगर सिंगल है मतलब ऑड नंबर ऑफ ट्रू है हमारे पास तो क्या रिटर्न करेगा, वो ट्रू रिटर्न करेगा। तो देखिए अगर हम डिस्क्रीट की बात करते हैं तो वो ये चीज़ें हमारे से नहीं पूछते हैं, हमारे से बेसिकली ये सब चीज़ें पूछेंगे कि ये लॉजिकली किसके इक्विवेलेंट है, ठीक है। तो अगर ये चीज़ आपने अभी से नोट्स बना लिए और ये चीज़ें आपने याद रखी तो आपका क्या होगा, एग्जाम में टाइम बचेगा, ठीक है। कैलकुलेट करके तो सब लोग देख लेंगे दोनों तरफ से ये किसके इक्विवेलेंट। अगर एग्जाम में आ गया which which of the following is equivalent to A exclusive or B, ठीक है, और चार ऑप्शंस दे दी, तो आप क्या करोगे, सबके इक्विवेलेंट उसे चेक करोगे, तो आपका क्या होगा, टाइम वेस्ट होगा। इंस्टेड आपको क्या करना है, इस इन चीज़ों को लर्न कर लेना है कि ये किसके इक्विवेलेंट है लॉजिकली, ठीक है, ये लॉजिकली किसके इक्विवेलेंट है, ठीक है। तो इसको एक बार बाद में डिस्कस करेंगे क्योंकि यहाँ पे क्या है, बाय कंडीशनल यूज़ हो रहा है, ठीक है। इससे पहले एक बार दोनों यूज़ कर लेते हैं, समझ लेते हैं इम्प्लिसिट और इम्प्लीकेशन और बाय कंडीशनल, फिर इसके ऊपर वापस आते हैं। तो देखिए नेक्स्ट हमारे पास क्या है, इम्प्लीकेशन, if and then. ये भी क्या है, बाइनरी ऑपरेटर है और इसका सिंबल क्या रहता है, this single arrow, ठीक है, इस तरह से एरो रहेगा इसका सिंबल। और देखिए ये क्या कहता है, true true true, true false true, false true true, false false true. तो यहाँ पे क्या समझ में आया हमें कि कब हमें ट्रू लेना है और कब हमें फॉल्स लेना है। तो देखिए अगर पी और क्यू दो प्रेपोजिशंस हैं, दो Propositions हैं आपके पास, then the conditional P implies Q. तो कंडीशनल स्टेटमेंट अगर पी इम्प्लाइज क्यू है तो वो क्या है, if P then Q, ठीक है। उसे हम कैसे रीड करते हैं, if P then Q.
So the conditional statement P implies Q is false. वो फॉल्स कब होगी? जब P के ट्रू होने पे ये फॉल्स हो जाएगा। ठीक है, जब P के ट्रू हो, P true और Q false हो, only in that case it will be false. Otherwise जो मर्जी केस हो तो वो क्या आएगा आपका रिजल्ट ट्रू आएगा। It means पहले वाला ट्रू और सेकंड वाला फॉल्स नहीं होना चाहिए, उस केस में क्या आएगा? फॉल्स आएगा। चाहे हम ट्रू ट्रू लें, चाहे हम फॉल्स फॉल्स लें, चाहे हम फॉल्स ट्रू लें, तो ये क्या बन जाएगा? ट्रू बन जाएगा। ठीक है, उन केसेस में ये क्या बन जाएगा? ट्रू बन जाएगा। पहले वाला ट्रू और फिर दूसरे वाला फॉल्स है ना, तब ये फॉल्स आएगा। ठीक है, तो इफ पी देन क्यू, अगर ये ट्रू है, ये ट्रू है, तो ये क्या है? ट्रू है। इफ पी देन क्यू, ये, ये भी फॉल्स था तो ये भी फॉल्स है, देन ट्रू आ गया। अब ये फॉल्स है लेकिन ये क्या है? ट्रू है, तो ये पॉसिबल है, ये चीज़ पॉसिबल है, लेकिन ये इसके ट्रू होने पे ये फॉल्स पॉसिबल नहीं है, उस केस में क्या आ जाएगा? फॉल्स। ठीक है, अब आपने इससे याद रखना है। ठीक है, ये बहुत जगह यूज होता है, आपके पास इस तरह के बहुत क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मतलब सिंपल सीधा सीधा ये क्वेश्चन पूछा जाता है एग्जाम्स में। ठीक है, स्टेट वाले में भी या UGC NET में भी कई बार अभी हमने देखा एक क्वेश्चन अभी नेक्स्ट उसे डिस्कस करेंगे है आगे स्लाइड्स में, तो यहाँ पे ये क्वेश्चन, ये चीज़ आपने याद रखनी है कि ये लॉजिकली किसके इक्विवेलेंट है। ठीक है, तो ए इम्प्लाइज अगर हम बी करते हैं तो वो किसके इक्वल है, इसका नेगेटिव नेगेशन। ठीक है, इसका नेगेशन ले लीजिए एंड then, uh, और बी। ठीक है, ठीक है, ए इम्प्लाइज बी किसके इक्वल है, negation of A complement of A and then और बी। इसी तरह से अगर हम लिखें B implies A, it will be equivalent to this. ठीक है, ये इसके इक्विवेलेंट हो जाएगा। ठीक है, तो किस कोई भी अगर हमें यहाँ पे, अ, वेरिएबल यूज़ किया है तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग हमें लिखना आना चाहिए कि किस तरह से वो किस इसके इक्विवेलेंट होगा। ठीक है, अब देखिए P implies Q अगर हम लिखते हैं, यहाँ पे P क्या है, हाइपोथेसिस है। P क्या है, हाइपोथेसिस है, और Q क्या है, कंक्लूजन है। Q क्या है, कंक्लूजन है। ठीक है, तो अगर हमने फॉल्स ट्रीट किया था और वो फॉल्स आ गया तो it means वो क्या है, ट्रू है। ठीक है, अगर हमने फॉल्स कंसीडर किया था, इसको हम एक हाइपोथेसिस लेकर चल रहे हैं, अगर रिसर्च कर रहे हैं तो हाइपोथेसिस एक लिया स्टार्टिंग में। ठीक है, अभी वो ट्रू है तो ट्रू आ गया तो ट्रू रहेगा, उसको हम लेकर ही फॉल्स चले थे तो फॉल्स आया तो that means true रहेगा। ठीक है, अभी इस तरह से आपने इसे कंसीडर करना है। ठीक है, और इसे याद रखना है और इसको भी साथ में। So conditional statements play such an essential role in mathematical reasoning. A variety of terminology is used to express P implies Q. Following are the ways to express this conditional statements. तो देखिए इसे किस किस तरह से हम रिप्रेजेंट करते हैं। अगर आपके पास एक स्टेटमेंट लिखी आ जाती है इफ पी देन क्यू, ठीक है, कुछ भी इस तरह से आया if it rains then I will not go to school, ठीक है, तो वहाँ पे आपका क्या है, पी इम्प्लाइज क्यू है बेसिकली। ठीक है ना, तो किस तरह की स्टेटमेंट है, क्या यूज़ किया हुआ है, उसके अकॉर्डिंग आपको पता चल जाएगा कि ये यूज़ करना है क्या नहीं करना है, कौन सा ऑपरेटर यूज़ करना है आपने।
तो देखिए if P then Q, ये क्या आ गया, ये वाला operator. If P comma Q, this one operator only. P is sufficient for Q, Q if P, Q when P, a necessary condition for P, a necessary condition for P is Q, Q unless negation P. ठीक है, तो ये सब चीज़ें अगर आपके कहीं पे भी दिखती हैं तो इस केस में आपके पास कौन सा Logical Operator है, आपका ये वाला है। ठीक है, P implies Q। तो ये डिफरेंट, अ, स्टेटमेंट्स हैं जो हम यूज़ कर सकते हैं इसे, अ, डिनोट करने के लिए। तो चलिए क्वेश्चन देखते हैं। P implies Q is logically equivalent to. तो देखिए यहाँ पे हमारे पास फोर ऑप्शंस हैं, अभी हम देख के आए हैं कि किसके इक्वल है। तो हमें अगर साफ-साफ दिख रहा होगा तो हम कोई भी एक चूज कर लेंगे, लेकिन अदरवाइज हम क्या करेंगे, चारों के इक्वल उसे ट्राई कर देंगे। ठीक है, तो देखिए किसके इक्वल है, P, uh, complement of P and Q, complement of P और क्यू। ठीक है, क्या कौन सा सिंबल था बीच में दोनों के, ये वाला सिंबल था। ठीक है, तो it will be complement P, P, uh, P complement and then और क्यू। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा पहले प्रीवियस ईयर्स में UGC NET में आया हुआ है। ठीक है, इस तरह के क्वेश्चंस कई बार रिपीट होते हैं नेट में। तो यहाँ पे हमने क्या किया हुआ है, P implies Q है और उस, अ, इसी तरह से हमारे सारे ऑप्शंस दिए हुए हैं। ठीक है, लिस्ट वन और लिस्ट टू को हमें मैच करना है। तो देखिए अगर आपको ये क्वेश्चन आता होगा तो आपको थर्टी सेकेंड्स लगेंगे सिर्फ इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने में। ठीक है, एक बार चूज करने में और शॉर्ट लिस्ट करने में। ठीक है ना, तो अदरवाइज अगर नहीं आता होगा तो शायद ये क्वेश्चन दो तीन मिनट भी ले ले, फिर आप उसे सॉल्व कर करके देखेंगे। तो देखिए अभी हम देख कर आए कि P implies Q किसके इक्वल है, इसमें से कौन सा है, मिल गया मिल गया ये वाला है ना, इसके इक्वल है। तो अब देखिए थर्ड और फोर्थ ऑप्शन में एक आंसर क्या दिया हुआ है, फोर दिया हुआ है। तो फर्स्ट और सेकंड तो हमारी कट गई और थर्ड और फोर्थ हमने शॉर्ट लिस्ट करके रख ली। ठीक है, अब अगर हम इसका देखें फटाफट से तो इसका क्या नेगेट कर देंगे। ठीक है, तो इसका क्या हो जाएगा नेगेट, इसको पूरे को नेगेट अगर हम कर दें तो क्या आ जाएगा हमारे पास दिस. ठीक है, तो ये क्या आ गया आपके पास जब हमने नेगेट किया P implies negation Q। ठीक है ना, तो P sorry P and negation Q। तो अब देखिए इस, इसका क्या ऑप्शन आया टू, तो अब डी ऑप्शन का टू दोनों ऑप्शन में ही दिया हुआ है। अब तो अब हम देखिए इसको नेक्स्ट सॉल्व कर लेते हैं। ठीक है, तो अगर हम इस, इस चीज़ को सॉल्व करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाएगा, negation of Q and then, uh, कौन सा सिंबल आएगा और and then negation of P। ठीक है, ये आ गया और इसके आगे नेगेशन है, तो अब नेगेशन नेगेशन क्यू क्या हो गया, क्यू एंड पी। ठीक है, तो पी एंड क्यू अगर हम देखें तो वो किसका ऑप्शन है, इसका ऑप्शन है। ठीक है, तो सी का ऑप्शन क्या है, वन, सो सी का ऑप्शन किसमें वन है, इसमें वन है, तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, फोर्थ हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से आप क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो अगर हमें कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, इम्प्लाइज क्या होता है, किसके इक्विवेलेंट होता है, देखिए ये सब चीज़ें लर्न होंगी तो इजीली क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा।
नेक्स्ट हमारे पास है biconditional and that is if and only if. Again binary operator, symbol क्या रहेगा इसका, ये वाला रहेगा। एंड देखिए यहाँ पे क्या है, अगर ये दोनों सिमिलर होंगे तभी आपका आंसर ट्रू आएगा, अदरवाइज क्या आएगा, फॉल्स आ जाएगा। ठीक है, दोनों दोनों के लिए, ठीक है ना, दोनों के लिए क्या आ जाएगा आपका पास, यहाँ पे क्या दोनों चीज़ें हमारी यूज हो रही हैं, if and only if, कि अगर ये तभी ट्रू होगा अगर ये ट्रू है, या ये अगर फॉल्स है तभी, सिमिलर है तभी ये क्या आएगा, ट्रू आएगा, अदरवाइज क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। तो इस केस में हमारे पास क्या बन जाएगा, देखिए रिलेशन क्या है, किस तरह से लॉजिकली हम निकाल रहे हैं इक्विवेलेंट। तो देखिए ए डबल इम्प्लाइज, ठीक है, या हम बोल रहे हैं बाई कंडीशनल ऑपरेटर है हमारा ये। सो इस, ये किसके इक्वल होगा, A implies B and B implies A, ठीक है, A implies B and B implies A. तो उसी तरह से अगर हम क्यू और पी फर्दर दोबारा लिखें तो दोनों का एंड करेंगे, ठीक है, पी इम्प्लाइज क्यू और क्यू इम्प्लाइज पी का क्या कर रहे हैं, एंड कर रहे हैं, ठीक है ना, दोनों चीज़ों को कैलकुलेट कर रहे हैं। पहले ए बी की वैल्यू ली, फिर ए इम्प्लाइज बी कैलकुलेट किया, फिर बी इम्प्लाइज ए कैलकुलेट किया, फिर दोनों को क्या किया है, एंड किया, ठीक है। तो दोनों तरफ से हमारा जब कैलकुलेट हो जाएगा उसमें ये क्या देगा हमें, ये वैल्यूज़ देगा, ठीक है। तो डायरेक्ट भी हम याद कर सकते हैं। तो देखिए आगे ये फर्दर अगर इसे सॉल्व करते हैं तो ये क्या आ जाएगा आपके पास, नेगेशन ऑफ ए और B and negation of B और ए, ठीक है, ये, ये चीज़ आ जाएगी आपके पास सॉल्व करके, ठीक है। तो इसे हमने याद रखना है ताकि हम फर्दर अगर भूल भी रहे हैं तो हम उसे कैलकुलेट कर पाएँ, ठीक है। तो देखिए ये क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं, ये प्रीवियस ईयर्स में आया हुआ है। Which of the following is not equivalent to P double implies Q, ठीक है। इनमें से इसका मतलब तीन ऑप्शंस ऐसी हैं जो इसके इक्विवेलेंट हैं और एक ऑप्शन है जो इक्विवेलेंट नहीं है, ठीक है, लॉजिकली इक्विवेलेंट, ठीक है ना। सो यहाँ पे हम इसको अगर आगे फर्दर सॉल्व करते हैं तो ये क्या आ जाएगा, P implies Q and Q implies P, ठीक है, ये आ गया। क्या इनमें से कोई है ऑप्शन में? नहीं, एक जगह क्यू इम्प्लाइज पी है तो इसे सॉल्व कर लेते हैं तो क्या आ जाएगा, नेगेशन ऑफ पी और क्यू, और आगे फर्दर देखिए तो ये वाला ऑप्शन हमारे को मिल गया, ठीक है, ये देखिए यहाँ से सॉल्व करके आ रहा है, ठीक है। आगे फर्दर अगर लिखते हैं तो यही चीज़ लिखेंगे, ठीक है ना। तो ये वाली ऑप्शन तो हमारी इसका मतलब करेक्ट है, ठीक है। अब इसको यहाँ से इरेज करके इसे फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। क्या आ गया हमारे पास, नेगेशन ऑफ क्यू और पी। अब देखिए जब ये आया, इसमें से जो ऑप्शन में है उसे कट कर उसे कंसीडर कर लेते हैं। तो देखिए ये किसके इक्वल है हमारे पास, यस, this one, ठीक है ना, फर्स्ट वाली ऑप्शन है, इसके इक्वल आ गया, ठीक है। तो इसका मतलब ये भी क्या है हमारा, इसके इक्विवेलेंट है। अब थर्ड और फोर्थ में से देखना है हमने, ठीक है। तो अगर अब हम इसे सॉल्व करते हैं, ठीक है, ये चीज़ हम आगे फर्दर भी डिस्कस करेंगे। जब हम इसे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाता है, इस ये इसके साथ आ, क्या करेंगे, जैसे डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं, उसी तरह से हम यहाँ क्या कर रहे हैं, डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ लगा के इसे सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। तो देखिए ये क्या आ जाएगा, negation of P and then and negation of Q, ठीक है ना। जो भी सिंबल हमारा बीच में होता है वो यूज हो जाएगा यहाँ पे, एंड then versus Q और क्यू जब हम लेंगे वो क्या होंगे, कट जाएंगे, ठीक है। उनका आंसर क्या आ जाएगा, जीरो ही आ जाएगा। इसी तरह से जब हम P और P लेंगे तो वो भी क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे। अब हमारा Q और P आएगा, ठीक है। अब हमारा Q और P आएगा, ये हमारा सिंबल बीच में रहेगा और फिर हमारे पास क्या आ गया, P and Q, ठीक है। तो ये वाला ऑप्शन हमारा फोर्थ ऑप्शन है। तो देखिए ये ऑप्शन कौन सा है, फोर्थ ऑप्शन है, ठीक है। इससे हम एक बार जब लॉज डिस्कस करेंगे तब देख लेंगे कि किस तरह से ओपन करते हैं, ठीक है। अदरवाइज हम आ, क्या करें, P के साथ ये आ रहा है और जो बीच वाला सिंबल है वो यूज होता है। जैसे हम सिंपली मैथ में करते हैं, फोर प्लस थ्री या एक्स प्लस थ्री है और वाई प्लस थ्री है, ठीक है। तो इन्हें क्या कर रहे हैं, बीच में जो सिंबल है वो यूज कर रहे हैं, x multiply y plus x multiply by three and then plus three y plus nine, ठीक है। जो बीच में टर्म्स के सिंबल आ रहा है वो कौन सा आता है, ये वाला सिंबल, लेकिन जो दोनों के बीच में ऑपरेशन आता है वो कौन सा आता है, ये वाला। उसी तरह से हमने यहाँ पे सॉल्व किया है, ठीक है। दोनों के बीच में जो ऑपरेशन आएगा वो कौन सा आएगा, एंड वाला, एंड है यहाँ पर। और दो जब डिफरेंट टर्म्स के बीच में आएगा वो कौन सा आएगा सिंबल, और वाला आएगा, ठीक है। तो जब हम एंड करेंगे क्यू और क्यू कॉम्प्लीमेंट को तो वो क्या बन जाएगा आपका, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है ना। और इसी तरह से पी और पी कॉम्प्लीमेंट भी आपके कैंसिल हो जाएंगे, P dot P complement, Q dot Q complement, ठीक है। चलिए next we have statements and operators. Statement and operators can be combined in any way to form new statements. तो देखिए स्टेटमेंट्स और ऑपरेटर्स को हम कंबाइन कर सकते हैं नई स्टेटमेंट्स बनाने के लिए, ठीक है। यहाँ तो हम पी क्यू की फॉर्म में देख रहे हैं, तो इन्हीं को ही अगर हम स्टेटमेंट की फॉर्म में देखें तो स्टेटमेंट्स भी क्या होती हैं, इसी तरह से कंबाइन हो सकती हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए पी और क्यू हैं दो variables, true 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 false false true false false, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इनसे ही नई स्टेटमेंट्स बनाई लाइक this, ठीक है ना। तो यहाँ पे सपोज है he is a good boy, he is intelligent, तो यहाँ पे क्या कर दिया हमने, he is not a good boy, he is not intelligent, he is not intelligent और not a good boy, ठीक है। तो हम नई स्टेटमेंट्स बनाते चले जा रहे हैं, ठीक है, चाहे उसे नेगेट कर रहे हैं चाहे कंबाइन कर रहे हैं। तो यहाँ पे इस तरह से हम ट्रूथ टेबल में कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। नेगेट ऑफ क्यू निकाला हमने, इसका क्या कर दिया, नेगेट कर दिया, कॉम्प्लीमेंट ले लिया सभी का, इसी तरह से क्यू कॉम्प्लीमेंट ले लिया। अब इन्हें क्या कर दिया हमने, और के थ्रू कंबाइन कर दिया, ठीक है। तो ये दोनों यहाँ पे ट्रू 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 आ जाएगा, सब में कोई ना कोई ट्रू है तो ट्रू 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 आ गया और यहाँ पे आपका फॉल्स आ गया, ठीक है। तो इस तरह से कोई भी वैल्यूज हमें कंप्यूट करनी है तो कंप्यूट कर सकते हैं।
ठीक है, इसी तरह से यहाँ पे आ, ले लिया और ले लिया। ठीक है, कुछ भी कुछ भी मिक्स एंड मैच कर सकते हैं, जो भी हमें वैल्यूज़ कंप्यूट करनी है उसके अकॉर्डिंग क्या बेस लेंगे, जो भी फर्स्ट लेवल पे हैं वो कैलकुलेट कर लेंगे। सपोज हमें ये कैलकुलेट करना है या ये कैलकुलेट करना है, ठीक है, तो इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, पहले पी एंड क्यू कैलकुलेट करना पड़ेगा, फिर उसे हम नेगेट कर देंगे। ठीक है, अब हमें चेक करना है कि whether these two are equivalent और नॉट. ठीक है, अगर आपके पास एग्जाम में आ जाता है क्या ये दोनों इक्विवेलेंट हैं या नहीं है, तो आप जो लॉज हैं उनको यूज़ करके भी प्रूव कर सकते हैं या ट्रूथ टेबल यूज़ करके प्रूव कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, फिर पी एंड क्यू निकाला, फिर उसका नेगेट कर दिया, तो ये वैल्यूज़ आ गई। अब दोबारा हमने क्या देखा, ये वाली वैल्यूज़ कंप्यूट कर ली। ठीक है, नेगेशन यहाँ पे हमने कैलकुलेट किया हुआ था ऑलरेडी। ठीक है, तो वो वाली वैल्यूज़ हमने यहाँ यूज़ की, तो क्या आ गया एफ टी टी टी। ठीक है, अब हमें चेक करना है whether these two statements are equivalent और नॉट. तो यहाँ से हमने क्या किया, चेक किया, तो येस they are equivalent. ठीक है, तो हम इस तरह से प्रूव कर सकते हैं येस they are equivalent. तो अब ये दोनों स्टेटमेंट्स देखिए क्या है, F T T T, F T T T. तो it means ये दोनों क्या है, लॉजिकली इक्विवेलेंट है। ठीक है, ये दोनों स्टेटमेंट्स क्या हैं, लॉजिकली इक्विवेलेंट है, क्योंकि इनकी वैल्यूज़ क्या हैं, हमेशा सिमिलर हैं। सो, जब भी लॉजिकली इक्विवेलेंट होंगी टू स्टेटमेंट्स, उसमें अगर हम बाय कंडीशनल ऑपरेटर को यूज़ करेंगे तो उसकी वैल्यू हमेशा क्या आएगी, ट्रू आएगी। इसका मतलब यहाँ से हम इसे देख पा रहे हैं और इससे इसे चेक कर रहे हैं, तो बाय कंडीशनल ऑपरेटर की हेल्प से हमें क्या पता चल जाएगा, येस they are equivalent. ठीक है, तो और लॉजिकली इक्विवेलेंट आप यहाँ से भी देख के बता पा रहे हैं, और अगर ये वाला ऑपरेटर हम यूज़ करते हैं तो अगर कहीं पे भी ऑपरेटर ये यूज़ की और वैल्यूज़ कैलकुलेट की तो हम वहाँ से भी बता सकते हैं yes both of these are logically equivalent. Next we have tautologies and contradictions. So tautology क्या है, वो स्टेटमेंट जो हमेशा क्या होगी, ट्रू होगी। तो अगर हम लेते हैं आर और not are, ठीक है ना, तो ये हमेशा क्या होगा, ट्रू ही होगा, क्योंकि यहाँ पे ज़ीरो लिया तो ये वन हो जाएगा, ये वन लिया तो ये ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है ना, कोई भी जो भी ट्रू होगा दूसरा क्या हो जाएगा, फॉल्स, और अगर ये फॉल्स है तो ये क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। तो एक ट्रू तो रहेगा ही रहेगा, और और का ऑपरेटर it means true he result आएगा। तो ये स्टेटमेंट क्या रहेगी, हमेशा एक टॉटोलॉजी रहेगी, इसकी वैल्यू हमेशा क्या रहेगी, ट्रू रहेगी। इसी तरह से अभी हमने जो चेक किया उसमें क्या था, ये वाली स्टेटमेंट क्या थी, ट्रू थी। ठीक है, ये स्टेटमेंट क्या थी, अगर बाय कंडीशनल ऑपरेटर लगा के हमने यहाँ सॉल्व किया तो वो क्या थी, ट्रू थी। ठीक है, तो वो वो भी हमेशा क्या है, टॉटोलॉजी। तो अगर एक स्टेटमेंट जिसकी वैल्यू हमेशा ट्रू है, कुछ भी जो भी वेरिएबल्स हम यूज़ कर रहे हैं उनकी कुछ भी वैल्यूज़ लेने पे ये स्टेटमेंट हमें क्या रिटर्न कर रही है, ट्रू रिटर्न कर रही है, that means that statement is a tautology.
तो हम अगर कोई भी इस तरह से है, अगर एस इम्प्लाइज टी टॉटोलॉजी है तो हम उसे इस तरह से भी लिखते हैं, ठीक है। और एस बाय इम्प्लाइज अगर डबल इम्प्लाइज टॉटोलॉजी है तो हम उसे इस तरह से रिप्रेजेंट करते हैं। Next contradiction, a contradiction is a statement that is always false, ठीक है। अगर हम ये एंड में लें तो ये देखिए ये हमेशा क्या होगा, फॉल्स ही रहेगा, ये हमेशा वैल्यू क्या आएगी, ज़ीरो ही आएगी, ठीक है ना, फॉल्स ही आएगी हमेशा वैल्यू। तो इसी तरह से अगर हमारे पास एक ये है जो हमने लास्ट में प्रूव किया, ये चीज़ क्या आ रही थी, ट्रू आ रही थी, अगर इसे नेगेट कर दिया तो ये क्या आएगा, फॉल्स ही आएगा हमेशा। सारी वैल्यूज़ इसकी ट्रू थी, लेकिन अगर नेगेट कर देंगे सभी वैल्यूज़ को तो सभी वैल्यूज़ फॉल्स हो जाएंगी। तो वो क्या है, इसका मतलब कॉन्ट्राडिक्शन है, वो स्टेटमेंट क्या है, कॉन्ट्राडिक्शन है। So contradiction is a statement that is always false, वो हमेशा क्या रहेगी, फॉल्स रहेगी। और इसी तरह से एक टर्म होती है कंटिंजेंसी, ठीक है। कंटिंजेंसी वो होती है स्टेटमेंट जो that is neither tautology nor contradiction, ना ही वो क्या है टॉटोलॉजी है और ना ही कॉन्ट्राडिक्शन है, तो वो क्या है, कंटिंजेंसी है, ठीक है, जिसमें ट्रू फॉल्स दोनों चीज़ें पॉसिबल हैं तो वो क्या हो जाएगी, contingency. The negation of any tautology is contradiction and the negation of any contradiction is tautology, ठीक है। अगर उल्टा कर दें, ठीक है, टॉटोलॉजी का नेगेशन नेगेट कर देंगे तो वो क्या बन जाएगी, कॉन्ट्राडिक्शन, और कॉन्ट्राडिक्शन को नेगेट कर देंगे तो वो क्या बन जाएगा, टॉटोलॉजी। चलिए नेक्स्ट ये क्वेश्चन है, ये डिस्कस कर लेते हैं। Which of the following proposition is a tautology. तब आपको टॉटोलॉजी का मीनिंग क्लियर है क्या होता है, ठीक है। तो जिसमें हम सॉल्व कर रहे हैं इन Propositions को, तो लास्ट में हमारे पास क्या आ जाए, सभी टी वैल्यूज आए, ट्रू वैल्यूज आए, तो वो क्या रहेगा, टॉटोलॉजी, ठीक है। अदरवाइज हम इसे लॉ के थ्रू भी कर लेते हैं, वो थोड़ा ईजी रहता है। अभी जब हम लॉज डिस्कस करेंगे तब उस तरह से भी डिस्कस कर लेंगे, अभी ट्रूथ टेबल के थ्रू कैलकुलेट कर लेते हैं। तो देखिए हमें क्या क्या वैल्यूज चाहिए, पी और क्यू दो वेरिएबल्स हैं, ठीक है। तो ये क्या आ गया आपके zero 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 one one zero and one one. अभी पी एक बार यहाँ दोबारा लिख लेती हूँ मैं, ठीक है। अब मुझे क्या चाहिए, पी और क्यू चाहिए, ठीक है, और पी इम्प्लाइज क्यू चाहिए, क्यू इम्प्लाइज पी चाहिए, और बाकी जो चीज़ें चाहिए होंगी साथ के साथ देख लेंगे, ठीक है। तो अगर हम देखें पी एंड क्यू, पी और क्यू, तो ये क्या आ गया, ज़ीरो वन वन वन। अब पी इम्प्लाइज क्यू कैसे निकालेंगे, अगर हमारे पास ये ट्रू दिया और ये फॉल्स आ गया, उस केस में ज़ीरो आएगा, अदरवाइज क्या आ जाएगा, ट्रू आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे भी वन आएगा, यहाँ भी वन आएगा और यहाँ भी वन आएगा। और अब अगर हम देखें Q implies P, Q implies P के लिए इसे कंसीडर कर लो, और यहाँ पे क्या है वन ज़ीरो, तो इस केस में ज़ीरो आएगा, अदरवाइज क्या आ जाएगा वन वन, ठीक है।
अब देखिए, अब हमें फर्स्ट वाले में क्या करना है, ये दो चीज़ें हैं अब हमारे पास, ठीक है, कौन कौन सी, ये और ये, ठीक है। तो फर्स्ट वाले की वैल्यूज़ देख लीजिए कैसे निकल जाएंगी हमारे। यहाँ पे पी की वैल्यूज़ को रख लेते हैं ज़ीरो ज़ीरो वन वन, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा इस वन पे ये ज़ीरो आ रहा है, ठीक है। It means क्या है, ये इसमें एक वैल्यू ज़ीरो आएगी, ठीक है, इसमें एक वैल्यू ज़ीरो आएगी, छोड़ देते हैं इसे। अब देखिए यहाँ पे हम बी ऑप्शन को देख लेते हैं। अब बी में हमें क्या क्या चीज़ चाहिए, पी चाहिए और क्यू इम्प्लाइज ये चाहिए। इन दोनों का क्या करना है हमने, और। तो देखिए यहाँ पे और यहाँ पे दोनों जगह क्या है, ज़ीरो है, तो इसे भी छोड़ दीजिए, ये भी नहीं है इसका मतलब ऑप्शन में, और अब करेक्ट ऑप्शन नहीं है, ठीक है ना। अभी नेक्स्ट देखते हैं पी और P implies Q, P and P implies Q. अब देखिए यहाँ पे क्या है, और है, तो ये वन है, यहाँ भी वन है, यहाँ भी वन है, यहाँ भी वन है। It means सी हमारा क्या है, करेक्ट ऑप्शन है, ठीक है। सी क्या है, एक टोटोलॉजी है जिसमें सारी वैल्यूज क्या आ रही हैं, ट्रू आ रही हैं, ठीक है। इस तरह से आप इसे सॉल्व करेंगे। पहले ही एक बार कंसीडर कर लेंगे क्या क्या वैल्यूज चाहिए होंगी, उसके अकॉर्डिंग ही रफ शीट पे ट्राई करके फटाफट से आंसर को सॉल्व कर लेंगे। Next we have converse, contrapositive and inverse of a proposition. तो देखिए ये जो टॉपिक है ये भी इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से समझना है और लर्न करना है बेसिकली कि क्या किसके इक्विवेलेंट है, ठीक है ना। तो कन्वर्स क्या होता है, कॉन्ट्रापॉजिटिव क्या होता है और इनवर्स क्या होता है। इसके जो क्वेश्चंस हैं वो UGC NET में आते रहते हैं, बाकी स्टेट एग्जाम्स में भी आ सकते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो देखिए क्या होता है, कन्वर्स क्या होता है किसी भी प्रोपोजिशन का, ठीक है। कन्वर्स क्या होता है किसी भी प्रोपोजिशन का, अगर हमारी प्रोपोजिशन है P implies Q, उसका कन्वर्स है क्या, Q implies P, ठीक है। उनका उसका कन्वर्स क्या होगा, Q implies P, ये कन्वर्स हो जाएगा, ठीक है। अगर P Q implies P बोले एक्चुअल प्रोपोजिशन है और उसका कन्वर्स, तो उसका कन्वर्स क्या हो जाएगा, P implies Q। मतलब जो हमारे वेरिएबल्स हैं उनकी पोजीशंस को क्या करें हम, इंटरचेंज कर दे रहे हैं, ठीक है। कॉन्ट्रा पॉजिटिव में आपके पास क्या है, P implies Q का कॉन्ट्रा पॉजिटिव क्या हो जाएगा, negation, complement Q implies P complement, ठीक है। Complement Q implies P complement, ठीक है। तो क्या ये क्या हो जाएगा, कॉन्ट्रा पॉजिटिव किसका, P implies Q का, P implies Q का कॉन्ट्रा पॉजिटिव क्या हो जाएगा, this one, ठीक है। क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, ठीक है। जो हमने यहाँ पे लिया कन्वर्स, उसमें साथ में क्या लगा दिया, नेगेट कर दिया उन्हें, ठीक है। दोनों वेरिएबल्स को क्या कर दिया, नेगेट कर दिया। और हमेशा कॉन्ट्रा पॉजिटिव और जो इम्प्लाइज है, ठीक है, ये क्या होते हैं, इक्विवेलेंट होते हैं, ठीक है। ये लॉजिकली दोनों क्या होंगे, इक्विवेलेंट होंगे। तो देखिए, ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास है P implies Q, ये लॉजिकली इक्विवेलेंट होगा अपने कॉन्ट्रा पॉजिटिव के, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास तीन टर्म्स है, देखिए converse, contrapositive and inverse, ठीक है। कन्वर्स हमने देखा P implies Q का क्या होगा, Q implies P। अगर हमारा ये है प्रोपोजिशन P implies Q, इसका कन्वर्स क्या होगा, Q implies P। और कॉन्ट्रा पॉजिटिव क्या होगा, P complement implies Q complement sorry Q complement implies P complement ठीक है, और अगर हम देखें तो ये दोनों क्या हैं? लॉजिकली इक्विवेलेंट है एक दूसरे के। ठीक है पी इम्प्लाइज क्यू क्या होता है आपका? नेगेशन ऑफ़ पी और क्यू ठीक है, इसके इक्वल है और यहाँ पे आप अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये भी इसी के इक्वल आएगा। तो देखिए नेगेशन ऑफ़ नेगेशन क्यू और पी ठीक है, ये आ गया not P sorry ठीक है, ये अब ये किसके इक्वल हो जाएगा? ये क्या हो गया? क्यू एंड then और दिस तो देखिए, ये दोनों क्या हैं? इक्वल है। ठीक है, ये दोनों क्या है? इक्वल है सेम है। ठीक है तो लॉजिकली क्या है? ये दोनों इक्विवेलेंट है। तो कॉन्ट्रा पॉजिटिव किसके इक्विवेलेंट होता है? इम्प्लाइज के इक्विवेलेंट होता है। ठीक है नेक्स्ट क्या है? इनवर्स तो देखिए proposition P complement implies Q complement is called the inverse of P implies Q ठीक है तो क्या है? इनवर्स क्या है? This is P complement implies Q complement तो देखिए क्या है? P complement implies Q complement और जो कन्वर्स और इनवर्स होती हैं, ये भी लॉजिकली क्या होते हैं? इक्विवेलेंट होते हैं। ठीक है तो लॉजिकली इक्विवेलेंट को हम इस तरह से भी रिप्रेजेंट करते हैं। सो लॉजिकली इक्विवेलेंट है अगर तो उसके आ, कैसे लिखेंगे इस तरह से और कन्वर्स और इनवर्स किसी भी प्रपोजिशन का Proposition का क्या? कन्वर्स एंड इनवर्स किसी भी Proposition का क्या होता है? लॉजिकली इक्विवेलेंट ठीक है तो कन्वर्स क्या है? देखिए Q implies P P implies Q अगर है हमारे पास कोई Proposition तो उसका कन्वर्स क्या होगा? Q implies P उसका कॉन्ट्रा पॉजिटिव क्या होगा? Q complement implies P complement inverse क्या होगा? P complement implies Q complement ठीक है, यहाँ पे हमने सिर्फ़ इन टर्म्स का जो एक्चुअल में है उनका क्या कर दिया? नेगेट कर दिया। क्यू इम्प्लाइज पी क्या है? कन्वर्स और यहाँ पे इसका भी क्या कर दिया? नेगेट कर दिया। इस तरह से आप याद कर सकते हैं। चलिए अब ये क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं। ये हमारा जो हमने अभी अभी टॉपिक डिस्कस किया उससे रिलेटेड है। यहाँ पे दो लिस्ट दी हुई हैं, ठीक है। और यहाँ इक्विवेलेंस, कॉन्ट्रा पॉजिटिव और कन्वर्स एंड इम्प्लीकेशन पूछा गया है, उसे यहाँ पे मैच करना है, ठीक है। तो देखिए इक्विवेलेंट क्या होता है? जब भी हमारे दोनों तरफ से इक्वल होगा, ठीक है। पी इम्प्लाइज क्यू और क्यू इम्प्लाइज पी दोनों चीज़ें होंगी तब वो क्या होता है? इक्विवेलेंट। इम्प्लाइज क्या आएगा इम्प्लीकेशन में? पी इम्प्लाइज क्यू। तो देखिए ए का तो हमारा क्या आ गया? फोर। तो इसका मतलब ए जो है फोर कौन से में दिया हुआ है? सिर्फ सेकंड में ही दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ से ए का अगर हमें फोर पता है तो हम वहीं से ही कर लिया हमने चूज, लेकिन अगर हो सकता है ए का फोर नहीं पता तो हम आगे फर्दर प्रोसीड करेंगे और इस तरह से शॉर्ट लिस्ट कर लेंगे अपने आंसर को, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे अब हमारा ए का क्या आ गया? फोर आ गया, और डी का क्या है? फर्स्ट है। तो देखिए ये दोनों चीज़ें यहाँ पे हैं हमारे पास, और आगे फर्दर चेक कर लेते हैं। देखिए कॉन्ट्रा पॉजिटिव, कॉन्ट्रा पॉजिटिव क्या है? P implies Q and Q complement implies P complement. और इसी तरह से कन्वर्स के लिए हमारे क्या होता है? पी इम्प्लाइज क्यू दिया है तो क्यू इम्प्लाइज पी। तो देखिए कन्वर्स क्या है? पी इम्प्लाइज क्यू अगर है तो क्यू इम्प्लाइज पी, और कॉन्ट्रा पॉजिटिव क्या है?
Q complement implies P complement, ये यहाँ पर पूछा हुआ है। ठीक है, तो इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। सेकेंड ऑप्शन क्या हो जाएगी, correct option. That's all for this video. We will continue the same topic in our next video also. It will take, uh, one more video to complete this topic. Thanks for watching and stay connected. And don't forget to subscribe the channel for more videos.